Common mobility card का अनुपालन करने वाला रुपे डेबिट या prepaid card जो कि बैंकों द्वारा जारी किया गया है, दिल्ली मेट्रो में यात्रा के लिए मान्य है।
Hello guys welcome back to my YouTube channel कैसे हो आप सब? So finally guys another day and another exam so guys हम पहुँच रहे हैं अपने कॉलेज यहाँ मैं मेट्रो में आ चुकी हूँ। मेट्रो भी अंडरग्राउंड से जस्ट ही बाहर निकली है।
कार्ड पर 20 प्रतिशत तक की छूट भी उपलब्ध है। अगला स्टेशन रामकृष्ण आश्रम मार्ग है।
और गाइस आपको तो पता है, जब भी आप ब्लू लाइन पे होते हो, Rajiv चौक से आगे के लिए जा रहे होते हो तो वो Hanuman ji का famous Delhi वाला मंदिर तो देखना बनता ही है।
National Common Mobility Card compliant RuPay, debit or prepaid card issued by banks is valid for travel in the Delhi Metro.
so guys मैं तो बहुत ही ज़्यादा excited हो गई थी उसको देखने के लिए।
Discount up to 20% is also applicable.
जितना possible हो सकता था ना मेरे से, मैंने उतना उतना Capture करने की कोशिश की और कैप्चर करने के चक्कर में मैं पूरे रास्ते ना व्लॉग ही शूट करते हुए आई थी।
Next station is Ramakrishna Ashram Marg. ये रामकृष्ण आश्रम मार्ग स्टेशन है।
बहुत अच्छा लगता है उनका वो मूर्ति होती है जो, और मैंने देखा शूट करते करते कि दूसरा स्टेशन आ गया, बट वो मूर्ति आई नहीं थी।
दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे।
फिर एंड में ना ये देखो आपको दिख रहा होगा, ये ये वो फेमस हनुमान जी की मूर्ति, इतनी बड़ी वाली जो दिल्ली में है। सो फाइनली गाइस हम पहुँच चुके थे अपने मेट्रो स्टेशन पर और आज मेरा सेकंड एग्ज़ाम था और मतलब था, अब तो बीत ही गया क्योंकि व्लॉग मैं बाद में अपलोड करूँगी। सो गाइस आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो रखी थी। और गाइस आपको मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ, सामने जो लड़की चल रही है ना, हाँ यही काले बैग वाली, और जिसने जूड़ा बना रखा है और जिसने गले में मफलर टांग रखा है, हाँ गाइस यही है वो लड़की और कोई नहीं है। ये फर्स्ट एग्ज़ाम में जस्ट मेरे साइड में बैठी थी और गाइस ये बंदी है चीटिंग वगैरह करके आई थी ना, इस बंदे ने इतनी गंदी <laughs> चीटिंग करी थी एग्ज़ाम में, आप देख सकते हो। ये देखो जस्ट मेरे आगे से ही जा रही है। यहाँ मैंने भी ना एग्ज़िट ले लिया था और एग्ज़िट लेते लेते ना मैंने कहा जल्दी से इसे फॉलो करते हो और ना इसको भी थोड़ा सा कैप्चर कर लूँगी। और ये बंदी तीन तीन चार चार नहीं एकदम सात आठ फर्रे बना के लाई थी। ये देखो, हाँ यही लड़की है वो जो अपने शूलेस बाँध रही है। इसी ने ही इतनी ज़्यादा चीटिंग करी थी ना एग्ज़ाम में, कसम से गाइस दो तीन स्लिप्स तो ये कट करके लाई थी और एक आध तो पूरे पन्ने ही लाई थी भाई, इतना सारा कुछ चीटिंग के लिए। मैंने कहा इसने सोच भी कैसे लिया कि इतना सारा मटेरियल जो लिख के लाई है वो ये चीटिंग कर लेगी। Then guys क्या हुआ फिर उसके बाद तो वही होना था जो सबके साथ होता है, बंदी पकड़ी गई, बंदी पकड़ी गई। और फिर तो टीचर ने इसको बहुत सुनाया, बोला आपको तीन साल के लिए रेस्टिकेट कर दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा। और जब मेरे को जब गाइस आपको तो पता है जब जिसको पेपर आता हो ना उसको तो ध्यान ही रहता है अगल बगल में क्या चल रहा है। जैसे ही मुझे पता चला मैं तो खुद अपनी पॉकेट्स चेक करने लगी, मैं कहा कहीं इस बंदी ने मेरी पॉकेट्स में तो नहीं डाल दी अपनी चिट्स वगैरह। सो फाइनली गाइस यही था, यही बंदी ने इतनी गंदी वाली चीटिंग करी थी ना, और अपनी आंसर शीट के बीच में पेजेस छुपा रखे थे और उन्हीं में से देख देख के चीटिंग करी थी। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, छोड़ो वो बंदी तो गई अपने। और यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ अपने कॉलेज और देख सकते हो बच्चे बच्चे आना शुरू हो गए हैं। देन गाइस वापस से ही वो वाला स्ट्रगल हो गया यहाँ पे तो कि आओ अपना रोल नंबर देखो, सीट देखो, और देखने तो देते ही नहीं है, इतना झुंड बना के खड़ी हो जाती है ना लड़कियाँ, यूँ नहीं कि बारी बारी से आए, फ़ोटो खींचे, अपना रोल नंबर देखे और जाती जाए। नहीं जी, बंदियों को पूरे घंटे लगाने हैं, मैसेज भी यहीं करने हैं, बात भी यहीं करनी है, फ़ोटो भी यहीं खींचनी है, सब कुछ यहीं करना है। फिर इतनी मुश्किल से देखने के बाद मुझे मेरा रूम पता चल गया था और देन मैंने यहाँ पे एंट्री ले ली कॉलेज में। कॉलेज में एंट्री लेने के साथ साथ ही गाइज़ बहुत ज़्यादा एक तो इतने सुबह सुबह के ही निकले होते हैं ना, देन था तो सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम, बट फिर भी गाइज़ यार आपको तो पता ही ठंड इतनी हो रही है ना कि क्या ही बताऊँ। और मेरे लिए तो प्लस पॉइंट है कि मेरी फ्रेंड का कॉलेज ही यही रहा है, तो मैं तो उसी से पूछती पूछती आ गई। मैंने कहा उस दिन तो मुझे दूसरा रूम मिला था बैठने के लिए, मुझे आज तो कुछ और ही मिल गया बैठने के लिए, मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आया कि ये वाला कहाँ पे होगा। सो मैंने ना वापस से उसको कॉल किया, फिर मैंने पूछा, मैंने कहा यहाँ से जाना है वहाँ से जाना है। देन शी सजेस्ट मी कि यहाँ पे नहीं जाना, तुझे मैंने दिखाया था जहाँ पे हम लोग अब डांस वांस करते हैं, जो हमारा ऑडिटोरियम कहलाता है ना, वहीं पे बेंचेस लगाई हुई हैं और तेरे को वहीं पे जाके बैठना है, वहीं पे जाके तेरा रोल नंबर वगैरह आएगा। देन गाइस फिर हम एंटर एंट्री ले ली थी वही कैंटीन एरिया। और गाइस इस कॉलेज में इतनी सारी बिल्लियाँ हैं। फर्स्ट डे मैंने आपको ब्लैक वाली बिल्ली दिखाई थी, अब यहाँ पे देखो आप, आपको ऑरेंज वाली बिल्ली दिखेगी। मैं क्या इतनी सारी बिल्लियाँ करती क्या है क्या सारे जानवरों ने दिल्ली के कॉलेज में डेरा बसा लिया है क्या? फिर आप देख सकते हो गाइज़ ये बच्चे यहाँ बैठ के पढ़ रहे थे, जो कि एक एक घंटे पहले आके बैठ के पढ़ते रहते हैं। इन लोगों को तो वो हो जाता ना। गाइज़ ये देखो, आप देख रहे हो ना, ये जो बुढ़ा जा रहा है, ये बुढ़ा कोई और नहीं है, ये बुढ़ा वही है जिसने उस लड़की को एग्ज़ाम में पकड़ा था, और यही हमारा फर्स्ट इन्विजिलेटर था। इन्विजिलेटर ही कहते हैं ना, हाँ वही कहते हैं। सो अब ये मैं आ गई थी, सही साइड ही आई हूँ मैं वैसे तो, हाँ। और आप देख सकते हो मैं पहले यहाँ भटकूंगी, फिर जब मैंने देखा ना तो कुछ नहीं है, सीधा सीधा जाके छोटा सा दरवाज़ा दिख रहा ना, वहीं पे है वो परिसर हॉल, वही इनका ऑडिटोरियम है। इतना गंदा, इतना घटिया ऑडिटोरियम है, मतलब आप देख ही लेना। एक तो दरवाज़ा इतना सा छुटकू सा, उसमें से जाओ हैं, और आप देख सकते हो, देखो स्टेजेस पे भी इन्होंने बेंचेस लगा के रखी हैं। और गाइस ये हॉल काफ़ी बड़ा था, मतलब अब अ, इसको क्या कहा था, परिसर सम, परिसर परिसर हॉल ही कह रखा था, है ना, सभा परिसर ऐसे करके कुछ हॉल का नाम दे रखा था। इसी में टेंथ वाली रो में मेरा लास्ट थर्ड पे मेरा नंबर था, जो कि मेरा रोल नंबर था। देन यहाँ पे मैं बैठ गई थी अपना सारा सामान वामान लेके। देन उसके बाद गाइज़ यहाँ पे मेरा एग्ज़ाम लिखने के बाद फ़ोन उन्होंने तुरंत आके डिपॉजिट करवा लिया था। अब देन उसके बाद ना ये देखो, अब जो मैं निकली हूँ ना, मेरा एग्ज़ाम हो चुका है ये वाला। ये जो सीन है ना, ये एग्ज़ाम हो चुका है, काया पलट हो चुकी है। आप देख सकते हो मेरे हाथ में मेरा बैग होने वाला है और मैं अब जल्दी से मेरा ना एग्ज़ाम ना आधे घंटे पहले ही हो जाता है।
फाइनली गाइस आज हमारा एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। सेकंड एग्ज़ाम था आज हमारा।
यहाँ साढ़े पाँच बजे ख़त्म होता है लोगों का, मेरा पाँच बजे ही हो जाता है।
मेरे अपने।
तो मैं निकल गई और मैं देखने लगी इधर उधर कि मुझे तो कोई ख़ास दिखा नहीं और जो जो कुछ कुछ बच्चों का तो दो दो घंटे में हो जाता है। मैंने कहा करता क्या है, ऐसा लिखते क्या है जो इतनी जल्दी इनका एग्ज़ाम हो जाता है। और गाइज़ मैं आपको दिखा दूँ जो मैंने जो नोट्स प्रिपेयर किए थे ना, वो मैंने पूरे ना मैं अपने नोट्स को ना ऐसे कर लेती हूँ कि दो पेज में कवर कर लेती हूँ इतने शॉर्ट पॉइंट्स में। फिर उसके बाद मेरा काम होता है, क्या कहते हैं, इनको एलोबरेट करके अच्छे से जो मैंने डीप रीडिंग की होती है ना, उनको मैं छोटे छोटे पॉइंट्स में लिख लेती हूँ। देन उसके बाद मैं इन चीज़ों को ना छोटे पॉइंट्स में लिख के ताकि मुझे बड़ा बड़ा एंड मोमेंट पे याद ना करना पड़े छोटे छोटे पॉइंट्स को ही फिर मैं एलोबरेट करके लिख देती हूँ। देन गाइज़ आप देख सकते हो मैं मेट्रो स्टेशन पे आ गई थी, मुझे टोकन के लिए लाइन लगानी पड़ी, इतनी भीड़ इतनी भीड़ और आप देख सकते हो एक मेट्रो पे तो ऐसा था जस्ट मुझे चढ़ना ही था, बट मैंने कहा नहीं इसमें नहीं चढ़ूंगी, मैं गिर जाऊंगी भाई, मेरे को नहीं चढ़ा जा रहा था। और इतनी ज़्यादा क्राउड हो रखा था ना, आपको तो पता है यार, राजीव चौक हुआ, कश्मीरी गेट हुआ, इतनी भसड़ मची रहती है ना इन मेट्रो स्टेशन पे, इतनी ज़्यादा कि कोई सवाल ही नहीं। सो गाइस उसके बाद मेरे को थोड़ी सी भूख लगी थी, मैंने खाए थे पनीर मोमोज़। यहीं पे मेरा व्लॉग होता है ख़त्म। Bye bye guys.